सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन यहां कुम्भ में भगवान की क्रिपासे अनेक संत महत्रुस पधारे हुए है और कुम्भ का सही अर्थ यही है कि मुद मंगल मैं संत समाजू यहां जो कुम्भ है यह केबल संगम प्रियागराज ही संगम नहीं अपितु यहां अनेक संतों का संगम विचारों का संगम, महापुरुषों का संगम और इतने सारे महापुरुषों का दर्शन हो रहा है इससे बड़ा साइद दुनिया में कोई लाव नहीं होता जीवन में किसी भी व्यक्ति के पास समय, संपत्ति ये हमेशा एक जैसी नहीं रहती है ये आती है, जाती है और इसका अपने जीवन में समय और संपत्ति का जिसने सही प्रयोग नहीं किया सही उप्योग नहीं किया, उससे बड़ा अभागा इस दुनिया में कोई नहीं है यहाँ हमको भगवान ने मनुस्य बनाया, 84 लाख योनियों में परमात्मा ने क्रिपा करके मनुस्य योनि हमको दे दी, इससे बड़ा सौभागे क्या होगा गोस्वामी ये लिखा है गब होके करी करुना नर देही, इस देत बेनुहे तुसनेही भगवान क्रिपा पुरवक देते हैं यह दे 84 लाख योनियों में भगवान ने हमें कुछ और बनाया होता तो हम सब कुछ कर सकते आहार, निद्रा, भै, मैथ, नम्च आहार भी पसुपक्षी, 84 लाख योनियों के सब पाते हैं भै भी सब को लगता है, बालवच्चे भी सब पैदा करते हैं सोते भी सब हैं, लेकिन मनुफ्य के पास एक और एक मात्र सबसे बड़ा गुण है और वो है, उसे सतसंग मिलता है, भजन मिलता है और सतसंग भजन के द्वारा अपने जीवन का तो वो उद्धार करती है अपने कुल का उद्धार करता है हमारे सास्तों ने कहा कुलम पवित्रम जननी करतार था बशुंधरापुन्यवतीच एनन कुल पवित्र हो जाता है उसकी मापवित्र हो जाती है और वो धर्ती पवित्र हो जाती है जहां भगवान की भक्त जनन लेते हैं तो यहाँ पर हमको भगवान में मनुष्य बना के भेजा तो सबसे बड़ा जो लाव है वो एक ही है कि इस सरीर से परमात्मा का जितना हो सके स्मर्ण करें और इसी मनुष्य योनी में एक वार मनुष्य बने हैं तो भगवान से प्रार्टना करें कि हिनात अब दुबारा जन् कर्मवसर तहरामपद अनुराग हूँ भगवान के चर्णव में प्रीटी हो भगवान के चर्णव में अनुराग हो ऐसा प्रतेक जीव को प्रयास करना चाहिए वो प्रयास केवल एक हीतरह से होगा संतों के संग से हमारे महापुरसों ने कहा है आग लगी आकास में जल जल गिरें अंगार संतन होते जगत में तो जल जाता संसार संतन होते जगत में तो जल जाता संसार तो यहाँ इतना बड़ा आनंद है अच्छा एक बात और आप लोगों को मैं निवेदन करूं कि यह सत्संग केवल भारत भूमी में ही अच्छे से प्राप्त होता है अन्य जगों पर भोग तो बहुत है मैं विदेशों में भी जाता हूं इस वार सिंगापूर में कथा दी मैंने वहाँ देखा सब कुछ है सांत संती को नहीं है संती स्री ठाकुर जी के चड़ों से भारत भूमी में संकों के चड़ों से बहुत होते हैं आप सबके लिए बहुत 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 नंगल कामना बहुत बहुत है कि अ